चार्टर्ड प्लेन से जाते हैं केक खाने के लिए। पहले भी इनके बारे में निकला कि चार्टर्ड प्लेन पर अपना जन्मदिन मनाते हैं। कहाँ से आता है चार्टर्ड प्लेन का? कहाँ से ये पैसा आता है? चारा का पैसा कितना संग्रहित हो गया था। कहते हैं अडानी का प्लेन नहीं है। अरे भैया तो किसका प्लेन है आप बता देना। कहाँ से इतनी संपत्ति आई, कहाँ किसके पैसा पर आप इतना खर्च कर रहे हैं?
नमस्कार, मैं हूँ देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. हमारे साथ बात करने के लिए bihar विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष Vijay Sinha जी हैं। स्पीकर महोदय ने कहा है कि आप लोगों पे कार्रवाई भी हो सकती है जिन लोगों जो है जो हंगामा कर रहे हैं।
bihar की जनता की आवाज़ को और bihar के मजदूरों और नौजवानों की लड़ाई लड़ने में कार्रवाई करें तो वो भी स्वीकार है। सदन के अंदर अगर जो सरकार संवेदनहीन हो, उप मुख्यमंत्री का बयान जिस तरह के आया, वो तो हम लोग मुख्यमंत्री से जाके मिले हैं तो उन्होंने संज्ञान लिया। इस तरह के व्यवहार लोकतंत्र के लिए घातक है। गंभीरता आसन पक्ष प्रतिपक्ष दोनों का संरक्षक होते हैं और निरपेक्ष भाव से उनकी कार्य दिखाई पड़े।
अभी स्पीकर रहे हैं, लेकिन जो मौजूदा स्पीकर कर रहे हैं उसे आप कितना सही मानते हैं?
मैंने तो कहा कि ये जनता निर्णय करेगी। bihar और देश की जनता देख रही है, इनको जनता से फीडबैक लेना चाहिए। अध्यक्ष प्रतिपक्ष का संरक्षक पहले होता है, सत्ता पक्ष का तो सरकार है, लेकिन यहाँ दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है, प्रतिपक्ष के नेता को बोलने नहीं देना, बोलने के लिए भी तो सिर्फ खाना पूर्ति के लिए आधे मिनट एक मिनट का, और सत्ता पक्ष को दस मिनट। सत्ता पक्ष के लोग अगर जो प्रतिपक्ष को गाली दे तो कहे बहुत बढ़िया बोले हैं, बहुत अच्छा बोले हैं, और प्रतिपक्ष बोले तो कार्रवाई करें। ये लोकतंत्र के लिए कहीं से स्वस्थ परंपरा नहीं है।
आज तेजस्वी यादव ने आपके सामने कहा, तमिलनाडु के डीजीपी के बयान को कोट किया, कहा कि आप लोग जो है वो भ्रम फैला रहे हैं, जबकि हमारे रिपोर्टर जमुई में पीड़ित परिवार से मिलकर भी आए हैं।
अब इसी से अनुमान लगा लें कि सत्ता में ये कितने मदांत हो चुके हैं। चार्टर्ड प्लेन से जाते हैं केक खाने के लिए। पहले भी इनके बारे में निकला कि चार्टर्ड प्लेन पर अपना जन्मदिन मनाते हैं। कहाँ से आता है चार्टर्ड प्लेन का? कहाँ से ये पैसा आता है? चारा का पैसा कितना संग्रहित हो गया था।
कहते हैं अडानी का प्लेन नहीं है। अरे भैया तो किसका प्लेन है आप बता देना। कहाँ से इतनी संपत्ति आई, कहाँ किसके पैसा पर आप इतना खर्च कर रहे हैं? मुख्यमंत्री जी भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस कहते हैं। bihar की जनता समझ रही है, देख रही है कि क्या bihar में हो रहा है।
चलिए, थे bihar विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष Vijay Sinha. देख सकते हैं कि सदन की कार्रवाई जो है वो आज ही खत्म हो गई है और वो जो है वो जा रहे हैं। और हमसे बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि कहाँ से आता है इतना पैसा तेजस्वी यादव के पास, वो चार्टर प्लेन से केक काटने के लिए जाते हैं। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.